ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि बेटा होने के वो कौन से खास लक्षण होते हैं जो गर्भवती महिला में दिखाई देते हैं। दोस्तों, अगर ये लक्षण आप में दिखाई देता है तो सिर्फ और सिर्फ आपको बेटा ही होगा। ये बहुत ही सटीक लक्षण है और ये पूरी प्रेगनेंसी में आपको दिखाई देते हैं। दोस्तों, उन खास लक्षणों की जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको केवल लड़का होने के ही लक्षण बता रहे हैं। अगर आपके अंदर ये लक्षण दिखाई देते हैं तो आप काफ़ी हद तक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको बेटा ही होगा। सबसे पहला लक्षण है दोस्तों, अगर आपकी प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर के दो अंग अगर काले पड़ गए हैं तो आप 100% अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको बेटा ही होगा। दोस्तों, अगर आपके ब्रेस्ट की जो निप्पल है बहुत ज़्यादा डार्क हो गई है और आपकी जो नाभि है अगर वो काली पड़ गई है, बहुत ज़्यादा डार्कनेस उसमें आ गया है, तो यह लक्षण बेटा होने का ही माना जाता है। दोस्तों, शरीर के अगर ये दो अंग अगर आपके काले पड़ गए हैं तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको बेटा ही होगा। दोस्तों, अगर गर्भवती महिला ने देखिए बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो मेल वाले हार्मोन दिखाई देने स्टार्ट हो जाते हैं, जैसे कि आपके फेस पर, बॉडी पर अनचाहे बालों की ग्रोथ बढ़ जाना या आपकी स्किन का काला पड़ जाना या छोटे-छोटे कील मुहासे निकल आना या फिर आपकी जो स्किन है बहुत ज़्यादा जैसे ड्राई हो गई है। पहले आपके हाथ पैर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहते थे, लेकिन अब आपकी जो स्किन है वो ज़्यादा ड्राई रहने लगी है, रूखी सूखी सी रहती है, या फिर आपकी एड़ियाँ बहुत ज़्यादा फटती हैं। तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। इस लक्षण को देखिए आपको पूरी प्रेगनेंसी ही नोटिस करना है, क्योंकि बहुत सी गर्भवती महिलाओं में स्टार्टिंग के दिनों में ये लक्षण दिखाई देते हैं और कईयों को देखिए मतलब लास्ट जो मंथ चल रहे होते हैं उनमें देखने को मिलता है। दोस्तों, अगर बेबी बॉय को कंसीव करा होता है तो ऐसा माना जाता है कि गर्भवती महिला का जो दाहिना हिस्सा है, यानी पेट का आपका राइट वाला हिस्सा ज़्यादा उभरा हुआ दिखाई देता है, यानी वो थोड़ा सा आपको उठा हुआ दिखाई देता है और आपका राइट वाले पैर पर या जांघ पर आपको ज़्यादा भारीपन महसूस होता है, या राइट वाले पैर पर आपको मतलब ऐंठन महसूस होती है, दर्द ज़्यादा महसूस होता है, यानी आपको राइट वाले अंग में ज़्यादा मतलब चेंजमेंट देखने को मिलता है, चाहे वो आपकी ब्रेस्ट हो या आपका हैंड है या फिर आपका लेग है, उसमें आपको ज़्यादा दर्द या भारीपन आपको महसूस होता है। तो इस लक्षण को भी आपको देखिए पूरी प्रेगनेंसी ही नोटिस करना है। अगला लक्षण बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों, अगर आपके बच्चे की जो मूवमेंट है अगर वो पाँचवें महीने से उसने शुरू करी है, जो सबसे पहली जो मूवमेंट है अगर उसने पाँचवें महीने से शुरू करी है तो यह लक्षण बेटा होने का ही माना जाता है। दोस्तों, अगर बच्चे ने देरी से मूवमेंट शुरू करी है और उसकी जो मूवमेंट है वो बहुत कम फील होती है आपको, तो यह लक्षण बेटा होने का ही माना जाता है।
साथ ही देखिए, छठे सातवें महीने से अगर आपको उसकी मूवमेंट जो ज़्यादातर फील हो रही है, नाभि के नीचे वाले हिस्से में अगर फील हो रही है तो यह लक्षण भी बेटा होने का ही माना जाता है। दोस्तों, अगला लक्षण आप अपने पेट को देखकर लगा सकते हैं और ये बहुत ही सटीक और 100 परसेंट बिल्कुल सही बैठता है। अगर गर्भवती महिला का जो पेट है नीचे की तरफ झुका हुआ है, चपटा है, नीचे की तरफ से भी अगर चपटा है तो यह लक्षण देखिए बेटा होने का ही माना जाता है। दूसरी तरफ अगर गर्भ में लड़की होती है तो उसका जो पेट है या तो गोलाकार होता है या लंबा होता है और नाभि से ऊपर की तरफ उठा हुआ होता है। दोस्तों, ये बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करके देखे हैं और ये जो लक्षण है वो 100 परसेंट बिल्कुल सही निकला है। अगर आपका पेट नीचे की तरफ झुका हुआ है, चपटा है तो आपको बेटा ही होगा। अगर आपका जो पेट है ऊपर की तरफ उठा हुआ है, गोल आकार में है तो यह लक्षण देखिए बेटी होने का माना जाता है। अगला लक्षण भी बहुत ही सटीक लक्षण है दोस्तों। अगर गर्भवती महिला को स्वप्न में और खाने में अगर मेल जेंडर की चीज़ें दिखाई देती हैं, जैसे केला, सेब, अमरूद, पपीता, टमाटर, आलू, इस तरह की सब्जियां अगर खाने में पसंद आती हैं और स्वप्न में भी मेल से संबंधित चीज़ें दिखाई देती हैं तो यह लक्षण देखिए बेटा होने का ही माना जाता है और यह हंड्रेड परसेंट बिल्कुल सही निकलता है। और अगला लक्षण भी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सही निकलता है दोस्तों। अगर गर्भवती महिला उठते समय और चलते समय अपने सीधे पैर को आगे बढ़ाती है और उठते समय अपने सीधे हाथ का यानी राइट हैंड को ज़मीन पर रखकर उठती है तो यह लक्षण 99 परसेंट बेटा होने का ही माना जाता है। दोस्तों, ये कुछ खास लक्षण हैं और ये बदलाव हैं, अगर आप में आए हैं तो आप 100 परसेंट अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपको बेटा ही होगा। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक ज़रूर करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।